बच्चों, अब हम दूसरे शीर्षक पर आएंगे। स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था का ढांचा कैसा था। भारतीय अर्थव्यवस्था का ढांचा जब हम अध्ययन करेंगे तो उसमें कृषि, उद्योग दोनों बातें आएंगी। तो कृषि के लिए जो बातें हैं, सबसे पहले है उत्पादकता कम। स्वतंत्रता के समय 1947-48 में जो कृषि उत्पादकता थी काफ़ी कम थी। उस समय केवल 13 करोड़ हेक्टेयर भूमि पर उत्पादन होता था, है ना। और उत्पादन, अनाज का उत्पादन होता था केवल 527 लाख टन। तो उस समय आवश्यकता के अनुसार यह काफ़ी कम थी। दूसरी बात है पिछड़ी हुई कृषि। हमारे देश में कृषि के द्वारा उत्पादन ज़्यादा होता था, लेकिन जो बीज, खाद आदि का प्रयोग होता था वो काफ़ी निकृष्ट होते थे। पर्याप्त खाद तो मिलता ही नहीं था, बीज भी बिल्कुल पुराने होते थे और पर्याप्त सिंचाई की व्यवस्था नहीं थी। वैसे ही कहा जाता है भारतीय कृषि मानसून का जुआ है। मानसून अच्छी आई तो कृषि अच्छी और नहीं आई तो फसल का उत्पादन ही नहीं हो पाता था, क्योंकि सिंचाई पर्याप्त मात्रा में विकसित नहीं थी। तीसरी बात आती है कृषि का व्यवसायीकरण। हमारे यहाँ जो भी उत्पादन होता था वह केवल और केवल व्यवसाय के उद्देश्य से उत्पादन होता था। व्यापारिक फसलों का उत्पादन होता था जिसे निर्यात करना लक्ष्य था। हमारे देश की जनसंख्या की आवश्यकता पूरी हो रही या नहीं, इस बात पर उन लोग ध्यान नहीं देते थे। फिर आती है भू राजस्व प्रणाली। 1947-48 में हमारे देश में जो भूमि संबंधी जो प्रणालियां थी, महलवारी, रैयतवाड़ी, जमींदारी, तो इन सब में कृषकों का शोषण होता था। उनकी आय बहुत कम होती थी और लगान बहुत ज़्यादा चुकाना पड़ता था, जिसका फ़ायदा बिचौलिए लोग लेते थे। तो उनका जो जीवन स्तर है वह हर तरफ से बिल्कुल कष्टकारक था। फिर अपन चर्चा करते हैं ग्रामीण ऋणग्रस्तता। हमारे देश के लिए कहावत है कि कृषक जो है वो ऋण में जन्म लेता है, ऋण में जीवन यापन करता है और ऋण में ही मर जाता है।
क्योंकि जब वो जन्म लेता है, उसके जो अभिभावक हैं वो ऋणी रहते हैं और पूरा समय ऋण चुकाने में चला जाता है और चुकाते चुकाते उसकी मृत्यु हो जाती है। इसके पीछे कई कारण हैं। एक तो जैसे मैंने बताया, अच्छे खाद, अच्छे बीज, इसका प्रयोग होता नहीं था और कृषि में बहुत सारे लोगों का दबाव था। मान लो एक पूरा परिवार एक ही जमीन पर उत्पादन करता है तो परिवार में जब खंडन होता है तो भूमि का भी विभाजन हो जाता है और छोटी इकाई में यदि भूमि है तो वह अनार्थिक होती है, उससे फायदा बहुत कम होता है। तो ये कारण। फिर आता है भूमि पर जनसंख्या का भार। अब जैसे मैंने पहले बताया था कि हस्तशिल्प का पतन हो चुका था और लघु उद्योग थे ही नहीं, बहुत कम थे, न के बराबर, वो भी बिल्कुल बीमार अवस्था में थे। तो जिस कारण से पूरा भार कृषि पर आ गया। अब कृषि पर भार आया तो उपविभाजन होगा, छोटे-छोटे जमीन होंगे और उत्पादकता कम होगी। अब हम देखते हैं उद्योग की स्थिति क्या थी उस समय। तो हम जानते हैं कि उद्योग का विकास तो उस समय काफ़ी कम हुआ। उस समय कपड़ा, जूट, चीनी, माचिस सब इनका उत्पादन होता था। क्यों? केवल व्यापार करने के उद्देश्य से, और जिसका नियंत्रण ब्रिटिश एजेंसी के हाथ में होता था। तो उद्योग भी कम विकसित हुए और जो उद्योग पनपे, थोड़े बहुत उपभोक्ता उद्योग, वो काफ़ी कम मात्रा में उत्पादन होता था। यानी 1947 की बात करते हैं तो हमारे यहाँ सीमेंट का उत्पादन 26 लाख टन था, चीनी का उत्पादन 10 लाख टन था और कपड़े का उत्पादन 221 करोड़ मीटर हुआ। फिर अपन देखते हैं निर्यात प्रेरित उद्योग। उस समय जो भी उद्योग हुए सब निर्यात प्रेरित थे, निर्यात के उद्देश्य से होता था, व्यापारिक फसलों का उत्पादन होता था, जिसे जो भी उत्पादन होता था उद्योग में वह निर्यात करने के उद्देश्य से होता था। फिर आता है सरकारी प्रोत्साहन का अभाव। चूंकि ब्रिटिश शासकों को हमारे देश के हित में सोचना ही नहीं था, उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। ढंग से उत्पादन कैसे हो उसके लिए अच्छे बीज की व्यवस्था, खाद की व्यवस्था, सिंचाई की व्यवस्था, ये सब उन्होंने कुछ भी ध्यान नहीं दिया, जिस कारण से उत्पादकता काफ़ी कम रही। और तकनीकी शिक्षा का अभाव था।
जब हम उत्पादन करते हैं उद्योगों में तो छोटी मोटी चूक तो होती है, कुछ टूट फूट होता है, लेकिन पूरी तरह से हम विदेशियों पर निर्भर होते थे, क्योंकि तक, तकनीकी शिक्षा का तो ज्ञान था ही नहीं। ऐसे ही हमारे देश में उस समय बहुत ज़्यादा शिक्षा थी। देश की 18 प्रतिशत जनसंख्या शिक्षित थी, बाकी बयासी परसेंट जनसंख्या अशिक्षित थी। और उसमें भी महिलाओं की तो आप समझ ही सकते हैं, तो महिलाएं भी बहुत ज़्यादा अशिक्षित थी, तो जिसका प्रभाव हमारे उद्योगों पर पड़ा। फिर हस्तशिल्प का पतन, ये एक बड़ा कारण था। हस्तशिल्प जब चलता था तो लोग अपनी रोजी रोटी की व्यवस्था घर पे ही कर लेते थे, परिवार के सदस्य मिलकर के उत्पादन करते थे और अपनी रोजी रोजी रोटी की व्यवस्था कर लेते थे। अब जब हस्तशिल्प का पतन हुआ तो बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए, तो बेरोजगारी की स्थिति बहुत ज़्यादा रही और बेरोजगार होगी तो न पर्याप्त भोजन, न पर्याप्त वस्त्र, न पर्याप्त मकान की व्यवस्था थी, तो बहुत ही बुरी स्थिति थी तब। फिर अपन।